भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता और इस बार विधानसभा का चुनाव लड़ रहे Rajyavardhan Singh Rathore ने यह दावा किया है कि BJP पूर्ण बहुमत की सरकार Rajasthan में बनाने जा रही है। हालांकि सीटों की संख्या को लेकर उनकी ओर से कोई बात नहीं सामने आई, लेकिन आंकड़ों के खेल में वो नहीं जाते हैं, ऐसा उनका कहना है। वो कह रहे हैं कि जनता ने परिवर्तन का मन बनाया है और इस बार वोट परिवर्तन के लिए दिया है। Rajyavardhan Singh Rathore ने जी मीडिया से खास बातचीत की और एग्जिट पोल के नतीजों को लेकर, प्रदेश के हालात को लेकर और 3 दिसंबर को आने वाले फाइनल रिजल्ट को लेकर अपनी बात रखी। सुनिए।
मरुधरा के महासमर में जनता ने अपना फैसला सुना दिया और एग्जिट के पोल के जरिए यहाँ लगातार नतीजों के रुझान आए हैं। हालांकि छह एग्जिट पोल में चार BJP के पक्ष में है, दो congress के पक्ष में है। ऐसे में अब तीन तारीख को जो मतगणना होगी उसमें असली रिजल्ट सामने आएगा। मेरे साथ है BJP के राष्ट्रीय प्रवक्ता Rajyavardhan Singh Rathore, बात करते हैं उनसे। राठौड़ साहब, एग्जिट पोल पर पहली प्रतिक्रिया क्या?
<laughs> देखिए, दो तीन चीज़ें मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो, और सबूत के साथ हैं सारी, इस चुनाव के अंदर वोटिंग परसेंटेज हाई रहा। और हाई कब रहता है? जब लोग उत्साह से बाहर निकलते हैं। उत्साह कब होता है? जब एक परिवर्तन हो रहा होता है, एक नयापन होता है। सबसे पहली बात। दूसरा, ये एग्जिट पोल वाले कितने लोगों को लगाते होंगे? भारतीय जनता पार्टी के हर बूथ के ऊपर हमारी टीम्स रहती हैं, एजेंट रहते हैं अंदर, हमारे पन्ना प्रमुख रहते हैं, तो हमारा जो फीडबैक है वो बहुत बड़ा है, बहुत उसका दायरा बहुत बड़ा है। तीसरा, Rajasthan के अंदर सबने हर तरफ से ये रिपोर्ट आई कि वोटर इस बार बहुत साइलेंट रहा। अब देखो, चुनाव में तो आप मुझसे और भी ज़्यादा अनुभवी हैं, तो जब वोटर साइलेंट रहा तो इसका मतलब वोटर अपने पड़ोसी को भी नहीं बता रहा था कि वोट कहाँ गया, तो एग्जिट पोल वालों को कहाँ से बता देगा इतना। एजेंट तो हमारे समझते हैं क्योंकि वो नज़र से पहचानते हैं कि कौन भाजपा को वोट देने आ रहे हैं। तो हर फीडबैक यही बता रहा है कि Rajasthan के अंदर प्रचंड बहुमत के साथ भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन रही है।
ये थे राष्ट्रीय प्रवक्ता Rajyavardhan Singh Rathore, जिन्होंने कहा कि BJP पूर्ण बहुमत से सरकार बनाएगी। इसके कई कारण उन्होंने गिनाए। अब देखना यह है कि दो दिन बाद जब ईवीएम मशीनों की मतगणना शुरू होगी तो Rajyavardhan Singh Rathore का दावा कितना खरा साबित होता है। कैमरामैन संजय कुमरे के साथ विष्णु शर्मा, जी मीडिया, जयपुर।